अबको लगता है कि आपके decisions आप के अपने है आपकी सोच का नतीजा है अगर मैं यह कहों आपके decisions कुछ trap से influenced है और उस influence की वजह से काई बार आपके decisions गलत हो जाते हैं और गलत पैसलों की वज़े से आपको गलत consequences भुगतने पढ़ते हैं और बात में पच्टाते हैं आपको समझ भे नहीं आता कि क्या हुआ ये traps कई बार कोई और हमारे लिए set करता है और कई बार हम खुद ही ऐसे traps जो है उसमें पस जाते हैं कई बार ये traps हमारे लिए कोई और सेट करता है और कई बार हमारा ही unconscious mind एक thinking pattern की वज़े से इन traps में पस जाता है और जब हम इन traps की वज़े से फसक गलत decisions लेते हैं गलत हमें consequences भुगतने पढ़ते हैं तो हमें बात में अफसोस होता है कि हमें क्या किया अगर आप इन traps से बचना चाहते हैं तो आपको सबसे पहले recognize करना पड़ेगा कि traps actually है कौन से आपको identify करने पड़ेंगे तभी आप इनसे बच पाएंगे Hello friends, welcome back to my channel मेरे चानल पर हम बात करते हैं Self-Help की, Self-Improvement की, Positivity की, Motivation की और आज की वीडियो में मैं आपकी Self-Help के टॉपिक लेकर आई हूँ उच्छे ऐसे traps जिनमें अकसर आप फसकर गलत decision ले लेते हैं चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो Number one trap Number one trap is the Spotlight Effect Trap इस trap में क्या होता है कि हमारा जो mind है वो यह सोचता है कि हमारे उपर एक Spotlight है यानि कि सब लोग हमें ही देख रहे है हम ही Center of Attraction है हमारे भी बारे में सब सोच रहे है और ऐसी overthinking करके हम कई बार stupid activities करते हैं या परिशान हो जाते कि इसने मुझे ऐसे देखी है आप मेरे बारे में क्या सोच रहा होगा इसने माली जे कि आप कहीं एक gathering में है और आप कुछ बात करें आप से कुछ वर्ट का गलत pronunciation निकल गया या किसी बात को आप बोलते बोलते अटक गया अब आप सोचते होगा उसने मुझे बात करते वे सुन लिया उसने मुझे बात करते वे सुन लिया वो मेरे बारे में क्या सोच रहा होगा अरे उसने मुझे देख लिये कि मैंने गलत प्रणंसेशन किया वो मेरे बारे में क्या सोच रहा होगा तो दूसरे आपके बारे में क्या सोच रहा है आपको लगता है आप ही के बारे में सोचा जा रहा है जिब कि ऐसा नहीं है नोबडी हास तू मच टाइम तो थिंक अबाउट यू अल थाइम सो इस इस थॉट पार्टन की वज़े से की यू और इस पॉटलाइट आपके उपर एक स्पॉटलाइट है और सब का टेंशन आपकी तरफ है. इसकी वरिजे आपहुशा इंग्जाइटी में रहते हैं पैशर में रहते हैंुट-पटाइब यूट अक्षन कर जाते हैंुट-मर्णियु अहनुध परसें नहीं रह पाते हैं? और फिर बाद में आपको लगता है, मैंने कैसे कर देगी, गल्ती मुझ से कैसे हो गई, आपको अपने आपको स्पोटलाइट में नहीं सोचना है, दूसरा ट्राप, दूसरा ट्राप है, ओवर जन्रलाइजेशन, ओवर जन्रलाइजेशन मतला हमें जब एक पर्टिकुलर बात को एक जन्रल रूप दे देते हैं, मान लीजे कि आपने अपने फ्रेंड से बोला कि में को इस चीज में हैप कर दो, जिस हल्प मी आउट यह, और फ्रेंड आपको कहता है कि आज उसके पास ताम नहीं है, तो आपको किसी ओर्दे या कल लाप की हलपते हैं, मैंशा और मुझे एक और एप गर से काई आप करें आपको लुखे पहुशना था जैसे आपको साथ ट्राफिक आपको रास्तेयों मिलीच का एक U मेरे को important meeting होती है इतना traffic jam ही मिल जाता है so you over generalize it आपको लगता है कि यह चीज दे specific नहीं है generalized है ऐसा ही होता है this is again a mental trap कुसी और situation को आप कुछ और चीज से जोड देते हो और again आपके anxiety जो है और ज्यादा बढ़ जाती है anchoring effect में क्या होता है कि एक figure या एक parameter सेट कर देते हैं फिर उस parameter के accordingly बाकी सब चीजे होती हो और अगर पारामीटर गलत हो तो अफकॉस जो सके accordingly हो रहा है वो भी गलत ही होता है एक example देती हो मानली जी आप market गए और आपने आपने एक शॉपकीपर से एक इस चीज़ का प्राइस पूचा एक टीशिट का प्राइस पूचा उसने बोला 2,000 रुपीज आपको लोगा 2,000 रुपीज और नहीं 2,000 रुपीज बहुत जयादा है आप मुझे 1,000 में दे दो और आप बहुत खुश हो जाते हो और आप बह आप बहुत हो जो हो सकता है इसी जॉप के लिए बैठे है और आपके जो बॉस है जो होने वाले बॉस है वो आपको बोलते है इसी जॉप के लिए मैं अपने प्रीवेस काइड़ेट को 20,000 रुपीज दे रहा था हो सकता है आप अपनी प्रीवेस सालरी में 40,000 रॉप कर रहे थे लेकिन क्योंकि बॉस ने आपको बोल दे कि वो तो अभी 20,000 ही दे रहे तो आपके लिए एंकर सेट हो गया कि अफकोस अब 20,000 से उपर तो नहीं ले सकते हैं जबकि हो सकता है कि आपका पोटेंशल जादा हो अगर आप अपना अंकर बताएं कि आप 50,000 रॉप कर रहे तो शायद यह वाला अंकर बदल जाए लेकिन एक गलत आंकर की वर्डिस से जो अंगला डिसिजन है वो गलत हो जाता है इसलिए जो स्मार्ट हो यह जी तो छीज़ आपको चीज अपेररंस में जैसे दिखती है अगर बहुत अची दिखती है तो जो स्की नेगिटिव चीज़े है वो पीछे छुप जाती है और उसका हेलो इफ्यक्ट इतना ज्यादा होता है कि नेगिटिव चीजे लोगों को नज़र नहीं आती सिरफ पॉजिटिव चीजे ही नजर आते कहते है ना ऊची दुकान फीका पकवान एक बड़े इस रेस्टरांट में चाहिए जो बहुत अच्छा इसका इंटिरियर बहुत अच्छी बिल्डिंग है आप सोचेंगे इसका तो खाना भी बहुत अच्छा होगा चाहिए अगर खाना अ जो मोड रहता है वहीलो एफेक्ट रहता है वह इतना जार्द ईक दूसरे से इंफ्लूएंस्ट होते हैं कि दूसरे के नेगेटिव पॉइंट्स को देख ही नहीं पाते है विकर्स उनको जो उनकी एट्रक्षन है जो उनके परस्नालिटी यह वह इतनी एची लग रही होती आप उसका पहला जो है बात आपको याद रहे कि यह बहुत intelligent है मैं B के लिए बोलू slow है, stupid है, idiot है, intelligent है आपको उसका पहला जो हमने trait बताया slow वो याद रहे जाएगा तो यह hello effect जो होता है वो सबसे जो आगे चीज दिख रही होती है उसको पकड़ लेता है और जो उसके पीछे जो नेगीटिव चीज़े हैं उसको भूल जाता है उससे क्या होता है हम एक अलग image में रहते हैं और सामने वाले का गलत परसोना समझ के उसके बारे में गलत judgment कर लेते हैं इसका हमें गलत consequence भूगतना पढ़ता है नेक्स्ट ट्राप क्या है नेक्स्ट ट्राप है ट्राप नमबर फाइव जंपिंग टू कन्कुलूज़न अकसर लोग क्या करते हैं कि उनको जरासी बात बताओ वो आगे जंप करें लग जाते हैं आप किसी को कुछ बात बता रहे हैं कि यह नो तुम्हें पता है किल क्या हां मुझे पता है क्या हुआ होगा अरे अभी तो आपको पूरी बात बताई नहीं गई आपने अपने आप से conclusion में जंप कर दिया मान लीजे कि किसी ने आपको बताया कि उसने कल मेरे साथ ऐसा किया तो आपने अगें conclusion में आरे वो तो ही ऐसा आरे वो तो करता ही ऐसा है आपने एक छोटे से इंसरेंट से आगे और बड़े आप conclusion में पहुंच गए तो किसी ने आपको बता यह बारिष सुरोगी आप ने अगला conclusion बहुत traffic jama हो जाएगा फस लेग यह kharab où महुत traffic jam हो जाएगा यह problem हो जाएगा वह problem हो आप आगे के conclusion पर पहुंच गये किसी बच्चे ने आपको बताया कि किसी बच्चे ने पने parent को बताया मेरा इससे क्या होता है when you jump to conclusion आप उस situation की पूरी understanding नहीं ले पाते हैं उसको चितरी की समझ नहीं पाते हैं अब अपने conclusion में lost हो जाते हैं अगें wrong decision, wrong consequence और wrong decision and bad consequence जिसमें कि आपको बाद में बुरा लगता है last trap is sunk cost fallacy इसमें क्या होता है कि अगर हमने किसी चीज में कुछ invest कर दिया और उसमें हमें loss हो रहा है तो हम और invest करते जाते हैं यह सोच के इतना invest करी दिया जब तक इससे फाइदा नहीं होता यह जो यह जो investment कर दी इसका हम पूरा निकाल नहीं लेते तब तक हम और investment करते रहेंगे for instance माली जी के आपने एक burger खरी था and that burger was like for 300 rupees and जब आपने इस burger को टेस्ट के that burger tasted pathetic आप उसको फिल भी खाएंगे because you know आपको लेर 300 rupees इंवेस्ट करें इसको fake कैसे दूँ बेकार कैसे कर दूँ you know 300 rupees की investment waste हो जाएगी आपको यह नहीं शायद समझ में आएगा कि अगर आप इसको खाएंगे तो जो आपकी body में जो problem हो जाएगी जो आपका stomach upset हो जाएगा और ज्यादा जाएगी तो again this is sunk cost fallacy कि आपने जो investment जहां कर दे आपको लगे वो कॉस्ट नहीं डूबनी चाहिए इसलिए आप और investment उस पर करते जाते हैं आप एक सीरीज देखने के लिए बैठे नेट्फिक्स पर या Amazon पर और वो सीरीज आपने तीन चार एपिसोड देख लिए उस पर आपने कुछ घंटे लगा दे आपको वो सीरीज बिल्कुल पसंद नहीं आरी pathetic है बिकार है and you just don't like it but आपको लगता है और इसकी 5 एपिसोड is sunk cost fallacy इसके trap में आकर जो है लोग अगैन गलत decision ले ले लेते हो और बाद में consequence के बाद पच्ताते हैं आप कौन से ट्राप में फसते हैं क्या आप किसी ट्राप को लेकर क्या कोई experience है अवेड करती है वीडियो आपको बस नायो गागा थांक यू सो मच वच वच आप कहीं आप का है और य्यू आपको पसंद आए और बाद आगा था ने प्रेस्ट आपको अब आठागे बाद बहुत है उच्श्ट प्रिक्षarp